जो इस चैप्टर को समझने से पहले मैं आप लोगों को एक फंडामेंटल एक ऐसी बात बताऊंगा जो कि पूरी प्लांट एनाटॉमी में आपको from the beginning to the last use होने वाली है। देखिए, सपोज करिए हम एक डाइकोट प्लांट लेते हैं और उसकी आउटर टू इनर साइड जो लेयर्स हैं उनके नाम मैं आप लोगों को पहले याद करा रहा हूं, जो कि एनाटॉमी को समझने में थोड़ा आपको हेल्प करेंगी आगे। देखिए बच्चों, सबसे पहले मैं बात करता हूं आउटर मोस्ट लेयर का नाम क्या है बच्चों? एपिडर्मिस। एपिडर्मिस के अंदर की साइड क्या पाई जाती है बच्चों? हाइपोडर्मिस। हाइपोडर्मिस के नीचे की साइड मिलती है बच्चों जनरल कोर्टेक्स। क्या नाम बताया मैंने? जनरल कोर्टेक्स। और जनरल कोर्टेक्स के अंदर की साइड क्या मिलता है बच्चों? एंडोडर्मिस। और उसके अंदर की साइड बच्चों पेरिसाइकिल। क्या नाम बताया? पेरिसाइकिल। पेरिसाइकिल के अंदर की साइड क्या प्रेजेंट है बच्चों? वेस्कुलर बंडल्स। और वेस्कुलर बंडल के पैरेलली उनके साथ साथ ही कह दीजिए मेडुलरी रेज प्रेजेंट होती है। और बेटा इनमें सबसे अंदर की साइड यानी मेडुलरी रेज से भी इनर मोस्ट पाई जाएंगी मेडुला। क्या मिलता है बच्चों? मेडुला या फिर पिथ। बिल्कुल सेंटर में जो पाया जाएगा वो क्या होता है बच्चों? मेडुला या पिथ प्रेजेंट होता है। तो ये सीक्वेंस आप लोगों को याद रखनी है बच्चों। इसमें आउटर मोस्ट लेयर का नाम क्या बताया मैंने? एपिडर्मिस। और बेटा इसके नीचे की साइड हाइपोडर्मिस, जनरल कोर्टेक्स और एंडोडर्मिस, इन तीनों को मिलाकर बोला जाता है बच्चों कोर्टेक्स। क्या बोलते हैं? कोर्टेक्स। और बेटा यहां पेरिसाइकिल से लेकर और अंदर तक जितना सब कुछ प्रेजेंट है इस सबको क्या बोला जाता है बच्चों? स्टील। क्या बोलेंगे? स्टील बोला जाएगा। तो ये सीक्वेंस आप लोगों को याद रखनी है। हालांकि नीट 2011 में भी क्वेश्चन आया है और 2016 में भी क्वेश्चन पूछा गया है कि एपिडर्मिस और स्टील के बीच में क्या प्रेजेंट होता है? कोर्टेक्स पाई जाती है। इनमें याद रखना कि कोर्टेक्स में कौन-कौन सी लेयर्स के नाम आते हैं? Hypodermis, general cortex and endodermis. Stele के अंदर कौन-कौन आते हैं? Pericycle, vascular bundle, medullary rays and medulla. तो ये स्टील का पार्ट हो गया। और बेटा इसके बाहर जितना सारा पार्ट है ये क्या हो गया? एक्स्ट्रा स्टीलर रीजन, यानी पेरिसाइकिल के बाहर जितना कुछ प्रेजेंट होगा वो सब क्या होगा? एक्स्ट्रा स्टीलर रीजन होगा। और एंडोडर्मिस के अंदर, एंडोडर्मिस के अंदर यानी एंडोडर्मिस को छोड़कर pericycle, vascular bundle, medullary rays, medulla मिलकर क्या बनाती हैं? मिलकर बनाती हैं बच्चों स्टीलर सिस्टम।
याद रखना है। ये कौन सा हुआ? Extra stelar system, extra stelar region बोल दीजिए, और ये क्या है? स्टीलर सिस्टम कह दीजिए, है ना, या फिर स्टीलर रीजन या फिर स्टील हम इसको बोल सकते हैं बच्चों। क्लियर? बोलो सबसे बाहर epidermis then hypodermis then general cortex then endodermis, उसके अंदर पेरिसाइकिल देन वैस्कुलर बंडल, उनके साथ साथ मेडुलरी रेज, और बेटा अंदर की साइड मेडुला या पिथ प्रेजेंट होता है। ये सीक्वेंस आप लोगों को पूरी एनाटमी में हेल्प करने वाली है। तो बेटा इसको टिप्स पे करना मत भूलिएगा, समझ में आ जाना चाहिए कि कोर्टेक्स का कौन कौन सा पार्ट है, hypodermis, general cortex and endodermis. दूसरा पूछे पेरिसाइकिल किसका पार्ट है? स्टील का पार्ट है। वैस्कुलर बंडल कौन से रीजन में मिलेंगे? स्टीलर रीजन में मिलेंगे। ठीक, अब बच्चों इसमें एक और बात मैं आप लोगों को बता दूं, वो हालांकि आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा भी, कि एपिडर्मिस को छोड़कर और वैस्कुलर बंडल को छोड़कर, किस किस को छोड़कर? एपिडर्मिस और वैस्कुलर बंडल को छोड़कर बाकी सारे को, बाकी जो भी पूरे रीजन हैं इनको हम क्या बोलते हैं? ग्राउंड टिश्यू बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? ग्राउंड टिश्यू। ध्यान रखना, क्या बोला जाएगा? ग्राउंड टिश्यू। किस किस को छोड़कर? एपिडर्मिस एंड वैस्कुलर बंडल्स को छोड़कर। नेक्स्ट बेटा अभी अपन बात करेंगे कि आप लोगों को पता होगा कि cell is the structural and the functional unit of life. Do you know it? कि सेल बॉडी की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है, वो एनिमल हो, प्लांट हो, वो कोई भी हो, स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट क्या है बच्चों? सेल है। और बेटा प्लांट की जो मोस्टली लिविंग सेल्स होती हैं, जो लिविंग सेल्स हैं उनके पास एक स्पेशल पावर पाई जाती है, और उस स्पेशल पावर का नाम है बच्चों टोटीपोटेंसी, और उन सेल को बोलते हैं हम टोटीपोटेंट सेल। अब समझते हैं बच्चों टोटीपोटेंसी एक्चुअली है क्या। Totipotency is the power of cell, क्या है बच्चों? Power of cell by which it can produce the whole plant from which it is originated. यानी जिस प्लांट से वो ली गई है उस पूरे प्लांट को बना सकने की कैपेबिलिटी, पावर उसके पास प्रेजेंट होती है। आपने कोई सेल, सिंगल सेल आइसोलेट किया प्लांट से और आपने उसको आर्टिफिशियली मीडिया पे कल्चर किया, टिश्यू कल्चर किया, और उससे सेल का ग्रुप टिश्यूज बनेंगे और फिर फर्दर पूरा होल प्लांट वो बना सकती है। इस पावर को क्या बोला जाता है बच्चों? टोटीपोटेंसी। और वो सेल जिसके पास ये पावर होती है उस सेल को क्या बोलते हैं बच्चों? Totipotent cell. Clear? Yes. चलो बच्चों आगे चलते हैं और आगे हम बात करेंगे कि एनाटॉमी में हम कंटेंट क्या-क्या पढ़ने वाले हैं बच्चों। पूरी एनाटॉमी को डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। ये कौन कौन से टॉपिक जो हम यहाँ डील करने वाले हैं वो टॉपिक के नाम है। सबसे पहले मैं आप लोगों को एनाटॉमी का इंट्रोडक्शन दूंगा जो कि चल ही रहा है अभी। उसके बाद हम टिश्यूज़ की बात करेंगे और टिश्यूज़ में स्पेशली मैं दो टाइप के टिश्यू की बात करूंगा बच्चों, कौन कौन सा, मेरिस्टेमेटिक एंड परमानेंट टिश्यू। उसके बाद हम टिश्यू सिस्टम की बात करेंगे और टिश्यू सिस्टम में epidermal tissue system, vascular tissue system and ground tissue system, तीन टाइप के मैं टिश्यू आपको बताने वाला हूं। आगे टिश्यू सिस्टम आगे ऑर्गन डेवलप करता है और ऑर्गन में हम पढ़ेंगे बच्चों स्टेम, रूट एंड लीफ की इंटरनल स्ट्रक्चर हम पढ़ने वाले हैं। और आगे बात करेंगे सेकेंडरी ग्रोथ की, और सेकेंडरी ग्रोथ कहाँ पढ़ेंगे बेटा, डाइकोट की स्टेम और रूट के अंदर हम डिस्कस करेंगे। तो ये होल सिलेबस है एनाटॉमी का, जो कि ये टॉपिक्स हैं जो कि वन बाय वन हम आगे डिस्कस करने वाले हैं बच्चों। इसमें इंट्रोडक्शन, अपन इंट्रोडक्शन की बात करें तो साइंस की वो ब्रांच बच्चों, यानी ब्रांच ऑफ बॉटनी, जो कि किसको डील करती है, किसकी स्टडी को डील करती है, डील करती है इंटरनल स्ट्रक्चर एंड ऑर्गेनाइजेशन की स्टडी को, प्लांट की, या फिर हम कहते हैं कि प्लांट के ऑर्गन्स की स्टडी की जाती है। इंटरनल के एक्सटर्नल, इंटरनल एक्सटर्नल किसमें करते हैं, मॉर्फोलॉजी के अंदर। इंटरनल किसमें करते हैं, प्लांट एनाटॉमी के अंदर। एनिमल की इंटरनल स्ट्रक्चर एनिमल की एनाटॉमी हो जाएगी, और प्लांट की इंटरनल स्ट्रक्चर की स्टडी प्लांट एनाटॉमी हो जाएगी बच्चों। या फिर अपन ये भी कह सकते हैं कि study of internal structure of plant is known as plant anatomy. बड़ा सिंपल है बच्चों। आगे अपन देखते हैं साइंटिस्ट जिनका एनाटॉमी में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन रहा वो है बच्चों एनग्रू। इसीलिए एनग्रू को बोलते हैं फादर ऑफ प्लांट एनाटॉमी। और इंडिया के अंदर रहा बच्चों के ए चौधरी का, that's why K A Chaudhuri is known as father of plant anatomy in India. India में किनका, के ए चौधरी का बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन रहा बच्चों। आगे अपन एक और बात करते हैं कि एक बुक है और बुक का नाम क्या है, the anatomy of seed plant. इस बुक को लिखा था बच्चों कैथरीन इसाउ, एक लेडी साइंटिस्ट है। आपके मॉड्यूल में भी सबसे पहले लेफ्ट हैंड पेज पर जो फोटो दिया गया है, जो डायग्राम बनाया गया है, वो कैथरीन इसाउ का ही है बच्चों। और कैथरीन इसाउ ने ये बुक लिखी थी, बुक पब्लिश कराई थी 1960 में। और बेटा ये बहुत फेमस बुक थी, यानी कहते कि एनसाइक्लोपीडिया थी। एनसाइक्लोपीडिया की वजह से ही इस बुक को बोला जाता है Webster of plant biology. That means ये प्लांट बायोलॉजी की एक एनसाइक्लोपीडिया है, दैट्स वाई इसको बोला जाता है Webster of plant biology. Next अपन बात करते हैं बच्चों टिश्यूज की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टर्म किसने दिया था, who coin the term tissue. देखिए बच्चों, term tissue was given by Andrew, and Andrew is known as father of anatomy. Plant anatomy के फादर कौन है, एनग्रू हैं। उन्होंने कौन सी टर्म दी बच्चों, टिश्यू। तो टिश्यू बड़ा इंपॉर्टेंट है बच्चों, ध्यान देना बेटा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत कंफ्यूजिंग भी है, बट एक एक पॉइंट आपको क्लियर हो जाएगा। आगे कोई कैसा भी क्वेश्चन आए, कोई कंफ्यूजन आगे रहने वाला नहीं है। स्क्रीन पर 100% ध्यान देना बच्चों। देखिए टिश्यू क्या होता है, एक ग्रुप ऑफ सेल होता है। क्या होता है, ग्रुप ऑफ सेल। जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं बच्चों, क्या है ये ग्रुप ऑफ सेल है, बहुत सारी सेल्स दिखाई गई है, बट इनकी एक स्पेशलिटी है, एक करेक्टरिस्टिक है, क्या क्या कि इनका ओरिजिन कैसा होना चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। Origin always should be same. और इनका स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए बच्चों? वो सिमिलर यानी सेम भी हो सकता है और डिफरेंट यानी अलग-अलग डिसिमिलर भी हो सकता है। देखिए बच्चों, सिमिलर और डिसिमिलर हो सकता है। और बेटा यदि फंक्शन की बात करें तो बेटा फंक्शन इनका यूजुअली सेम है। कैसा है बच्चों? Usually same, function usually same perform करती है, यानी ये मैंडेटरी नहीं है कि उनकी स्ट्रक्चर, उनका फंक्शन सेम हो। सेम होना क्या चाहिए? सेम होना चाहिए ओरिजिन। क्या होना चाहिए? ओरिजिन। जैसे प्लांट में ही मैं एक सेल ले लूं लीफ से, एक ले, एक सेल ले लिया मैंने स्टेम से, एक रूट से, एक किसी अदर ब्रांच से लेकर और उनको सेल का एक मैंने ग्रुप बना दिया, तो क्या मैं इसे टिश्यू बोल पाऊंगा क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि ग्रुप ऑफ सेल तो है वो, लेकिन उनका ओरिजिन सेम नहीं है। स्ट्रक्चर भले ही आपने सेम ले ली हो सेल की, लेकिन क्या वो सेम फंक्शन भी कर रही है क्या? तो इसीलिए ध्यान देना, टिश्यू किसको बोलेंगे? ग्रुप ऑफ सेल जिनका ओरिजिन सेम, स्ट्रक्चर और फंक्शन में भी सेम और डिफरेंट। चलिए बच्चों आगे चलते हैं और बात करते हैं बच्चों, जो टिश्यू है इसको एक साइंटिस्ट है बच्चों के नागेली। कौन है? के नागेली। और उन्होंने, नागेली ने on the basis of capability of division, किसके बेसिस पर? कैपेबिलिटी ऑफ डिवीजन के बेसिस पर टिश्यू को दो पार्ट में डिवाइड किया। किसमें? दो पार्ट में। कौन कौन से? Meristematic tissue and permanent tissue. कौन कौन से में बच्चों? Meristematic and permanent. बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, फंडामेंटल है। यदि आप लोगों को ये एनाटॉमी का पहला लेक्चर जो फंडामेंटल है यदि ये क्लियर हो गया तो पूरी एनाटॉमी में कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। इसलिए बहुत ध्यान से समझना है बच्चों, एक एक पॉइंट को मेरे साथ साथ याद करते हुए चलना है। देखिए बच्चों, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कैसा टिश्यू होता है बच्चों? अनडिफरेंशिएटेड होता है। That means कोई स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म नहीं करता है। ध्यान रखना, जो टिश्यू कोई स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म ना करे तो क्या बोलेंगे? अनडिफरेंशिएटेड। और कोई स्पेसिफिक फंक्शन करना स्टार्ट कर दे तो क्या बोलेंगे? डिफरेंशिएट हो गया है। जैसे आप ही लोग हैं, आप क्या स्टूडेंट हैं, अभी पढ़ाई कर रहे हैं, है ना, अभी आप अनडिफरेंशिएटेड है, आगे चलकर आप डॉक्टर बन जाएंगे तो क्या हो जाएंगे आप? डिफरेंशिएट हो जाएंगे। That means meristematic tissue ही आगे चलकर परमानेंट टिश्यू का फॉर्मेशन करेगा। That means आप आगे चलकर डॉक्टर आप ही तो बनने वाले हैं, तो ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ही आगे चलकर परमानेंट टिश्यू का फॉर्मेशन करेगा। क्लियर? देखो बच्चों, इसमें हम कहते हैं कि इन सेल्स के पास डिवीजन की कैपेबिलिटी होती है, that means लगातार डिवाइड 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 करती रहती है। लेकिन यहां देखें तो जो डिवीजन की पावर है बच्चों, टेम्परेरीली या परमानेंटली लोस्ट। That means कुछ सेल तो ऐसी हैं जो आगे फर्दर कभी डिवाइड नहीं करती हैं, बट कुछ सेल्स ऐसी होती हैं जो कि दोबारा से डिवीजन की पावर को एक्वायर कर लेती है। आगे हम पढ़ेंगे बच्चों, उसको बताएंगे कहां पर, जैसे कि डाइकोट्स में आगे चलकर डिस्कस करेंगे बच्चों। इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है कि ये इमेच्योर सेल्स की बनी हुई है।
इमेच्योर है, अनडिफरेंशिएटेड है, कोई स्पेसिफिक, कोई स्पेसिफिक स्पेशल फंक्शन अभी नहीं कर रही है। और ये कैसी है बच्चों? कंपोज्ड ऑफ मैच्योर सेल्स। भाई डिफरेंशिएट हो गई है, that means mature हो गई, स्पेशलाइज्ड स्पेशल फंक्शन करना स्टार्ट कर दिया है। यहां तो सेल्स है, बहुत सारी cells divide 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 करती जा रही हैं और आगे चलकर कोई सेल स्पेसिफिकली फंक्शन करने लगे फोटोसिंथेसिस करने का, यानी लीफ की मेसोफिल सेल्स का फॉर्मेशन कर दिया और वहां वो फोटोसिंथेसिस कर रही है। जाइलम का फॉर्मेशन किया, जाइलम में वो सेल मिली और कंडक्शन ऑफ वाटर मिनरल करना स्टार्ट कर दिया। फ्लोएम में मिली, फूड का कंडक्शन करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ तो कैसी है ये, अनडिफरेंशिएटेड है, और जब स्पेशलाइज स्पेसिफिक फंक्शन कर दिया तो ये मैच्योर होगी और डिफरेंशिएट हो गई है। अब बच्चों बात गई है, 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 अब बच्चों बात गई है।